हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत हमारे चैनल HR15 के अंदर और आज हमारी पहली टेक न्यूज है तो आए शुरुबात करते हैं अपने वीडियो की तरफ तो पहली टेक न्यूज कुछ इस परकार है Poco F3 जो GT वर्जन है वो इंडिया में कंफर्म हो चुका है और इसके अंदर Dimensity 1200 प्रोसेसर कंफर्म हुआ है और यह Q3 2021 के अंदर इंडिया के अंदर लौंच होगा मतलब कि जून के अंदर इसकी आने की संभाव नाई है तो उस समय पर इसका एक इवेंट भी है तो उसके अंदर यह आ सकता है और यह बहुत बढ़ यह फोन है क्योंकि यह जो 1200 फोन चिपसेट है यह है 7 नैनो मेटर के उपर बना हुआ है और बहुत ज्यादा पावरफुल है यह कुछ इस फोन के बेसिक स्पैक्स हैं आप इन्हें पढ़ सकते हैं और अगली टेक न्यूज के तरफ आप चलते हैं इंडिया के अंदर वन पलस नोल्ड जो सीई फाइफ जी वर्जन है वो लॉंच हो चुका है इसके साथ कुछ अधर प्रोड़क्ट भी वन पलस उस दिन वो लॉंच करेगा और यह दस जून रात को साथ बजे इसका इवेंट है तो उस समय यह अपने प्रोड़क्ट को अगर डिकोड करते हैं तो अठारा जून का जिकरा होता है और अठारा जून निकल गयाती है इससे ऐसा लगता है कि अठारा जून को पपजी बैटल ग्राउंड से जो है वो इंडिया के अंदर लौंच हो सकता है तो फॉर्ट टेक न्यूज रियलमी यूजा के बारे में ह क्योंकि कुछ समय पहले Realme ने लोगों से ओपिनियन मांगा है और आपना सर्वे रखा है कि वह वापीस से ColorOS को कंटिन्यू करे या फिर Realme UI को कंटिन्यू रखे तो सर्वे की फोटो आपको देख चुके हैं तो यह सर्वे की फोटो थी और आपको क्या लगता है Realme UI बेस्ट ह या फिर ColorOS क्योंकि दोनों सेम ही है बाकी मुझे ColorOS से ज्यादा Real MIUI पसंद है क्योंकि उसके अंदर थोड़ी बहुत है स्पेक्स मुझे अच्छे लगते है ColorOS से तो आप कमेंट करके बताए आपको ColorOS ज्यादा बड़िया लगता है या फिर Real MIUI तो ऐसे ही अमारी डेली टेक न्यूस देखने के लिए हमारी चैनल कीजिए सब्सक्राइब चैनल का नाम है चारपंदरा और ज्यादा ज्यादा वीडियो के सेर कीजिए और एक कमेंट कीजिए अगर आपको जिस तरह की वीडियो चाहिए फोन के उपर हम वैसी वीडियो आप का स्पोर्ट हमें चाहिए तो हमारे चैनल लोग कीजिए सब्सक्राइब